एक शादीशुदा लड़की को एक शादीशुदा लड़का मिला। अब ये लोग पहले से हैप्पीली मैरिड थे, पर फिर भी इनके बीच प्यार हो गया। अब इनके पहले वाले रिश्ते इस प्यार की अनुमति तो देते नहीं, तो करें तो करें क्या? अगर वो वापस जाके उसी रिश्ते में किसी और को प्यार करते हुए बने रहें तो ये बात तो ठीक है नहीं, पर अगर वो पहले वाले रिश्ते को बिना किसी कमी होते हुए छोड़ दें तो ये भी ठीक नहीं लगता। तो इनमें से एक बात तो unfortunate है, दुर्भाग्यपूर्ण, और एक बात unfair, अनुचित। और इस unfair और unfortunate में फ़र्क करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए सिर्फ unfair के केस में आप किसी व्यक्ति को आरोप दे सकते हैं, ब्लेम कर सकते हैं। unfortunate के केस में तो सिर्फ आप हालात को ही दोष दे सकते हैं। अब देखिए ना, कोई जानवर यहाँ पूरी तरह ठीक हो जाता है, हम काफ़ी खुश होते हैं, लेकिन जब उसको वापस रिलीज़ करना पड़ता है तो ये बात unfortunate है, पर हम इसको unfair नहीं कह सकते। Duryodhan जो यहाँ पे इसलिए आया था क्योंकि उसके टेस्टिकल्स पे काफ़ी गंभीर चोट थी, वो पूरी तरह ठीक हो गया और वापस नगरोटा में हमने उसको रिलीज़ कर दिया। Amul पूरी तरह ठीक थी और उसको हमने वापस बैजनाथ में रिलीज़ कर दिया। Timtim इन दोनों से बहुत ज़्यादा लकी रही, रेखा जी ने गुड़गांव में उसको परमानेंटली अडॉप्ट कर लिया है। अब कुत्ते बिल्लियों की किस्मत ना गाय से इन दो एक मामलों में बहुत अच्छी है। एक तो छोटा होने के कारण इनमें से कईयों को घर मिल जाता है, फिर इनकी ब्रीडिंग सिर्फ कुछ जलील लोग पेट शॉप पे बेचने के लिए करते हैं। ऐसा नहीं है कि पूरा देश ज़बरदस्ती इनकी दूध के चक्कर में जनसंख्या बढ़ाए जा रहा है। खैर, Mona और Nugget की किस्मत Timtim जितनी अच्छी नहीं रही और वो अब हमारे साथ नहीं है। अब जो जानवर यहाँ आने के बाद भी हम उन्हें बचा नहीं पाते, जाहिर सी बात है कि हमें उसका बहुत दुख होता है, पर उससे कहीं ज़्यादा दुख हमें उन जानवरों का होता है जिन्हें हम पकड़ के यहाँ ला भी नहीं पाते और उन्हें जीने का हम एक मौका भी नहीं दे पाते। डेरा में एक बैल की साधु वाली हालत ही है, किसी ने उसके गले में रस्सी बांध दी और उससे लकड़ी टंगी हुई है, तीन महीने से वो ऐसे ही घूम रहा है। हम उसको दो बारी पकड़ने गए, हमारा लगभग पूरा पूरा दिन लगा और फिर भी हम उसको पकड़ नहीं पाए। फिर Kangra से बलदेव कुमार जी ने हमें एक बैल के बारे में फ़ोन किया जिसकी पूंछ किसी ने काट दी थी और जिसकी टांग पे भी एक घाव है। अमित, कमल और हमारे वॉलेंटियर हैं मन्नत, वो लोग इसको रेस्क्यू करने गए। इनको काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी, इनको सारे शरीर पे बिच्छू वटी भी चुभ गई, पर ये इसे देर रात पकड़ के ही वापस लौटे। इस समय एंटीबायोटिक्स पे है, पेन किलर्स पे है और इसके घाव का ट्रीटमेंट भी जारी है। इसके लिए आप कोई नाम सुझाइएगा। फिर आयुष दीक्षित जी ने हमें Kangra से एक ऐसे बैल के बारे में कॉल किया जिसकी जांघ पे शायद किसी ने दरात मार दी थी, इसीलिए उसको एक बहुत बड़ा घाव हो गया था। अब एक बैल को पकड़ने के लिए बहुत सारे लोग चाहिए होते हैं और ज़रूरी नहीं कि मौके पे कोई मदद करे। तो अमन और आदित्य जो हमारे यहाँ ट्रेनीज हैं, उन्होंने छुट्टी वाले दिन वॉलंटियर किया और वो इस बैल को पकड़ने गए। ये लोग अगेन there रात को ही इस बैल को पकड़ के ला पाए। इस बैल के लिए भी कोई आप नाम सुझाइएगा। अब इन तीनों केसेस में जो कॉमन बात है ना, वो ये कि ये तीनों किसी ना किसी के गुस्से का शिकार बने।
तो देखिए, इस गुस्से को अनुचित ठहराते हुए मैं फिर भी आपका पक्ष समझता हूँ। भाई, आपको तो अपने खेत, अपनी सड़कें सुरक्षित करनी है। मैं गऊ पालकों का भी पक्ष समझता हूँ कि भाई उन्हें तो अपना खर्चा बचाना है, और क्योंकि डेयरी इंडस्ट्री को अपना सिक्का जमाए रखना है तो वो करोड़ों रुपए खर्च करके अखबार में फुल पेज ऐड निकालते हैं, टीवी पे इतनी ऐड देते हैं, तो आम आदमी बेचारा उनकी बात सुनेगा ना, उसको क्या पता कि दूध के लिए कितनी मार काट मची है। तो खैर, ये पृष्ठभूमि बांधने के बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि दो और बछड़े, Milkha और Biscuit, इनको हम बचाने में नाकामयाब रहे। देखिए, मैं इसका दोष डेयरी वालों पे कतई नहीं मर रहा, उनकी गलती तो सिर्फ ये है कि उन्होंने इनको सड़क पे मरने के लिए छोड़ा, पर हमारा दोष ये है कि जितना हम कर सकते थे हम उतना नहीं कर पाए। भाई अब हमारा क्लिनिक है, इसमें कोई मैटरनिटी वार्ड तो है नहीं, यहाँ पे इतना इन्फेक्शन रहता है, तो हम बछड़ों को प्यार तो दे सकते हैं पर इस इन्फेक्शन से नहीं बचा सकते, हम उन्हें उस तरह की केयर नहीं दे सकते जिस तरह की केयर की उनको आवश्यकता है। पर अब हम करें तो करें क्या, क्योंकि आसपास ना तो कोई सरकारी ना कोई गैर सरकारी फैसिलिटी अवेलेबल है जहाँ पे इन बछड़ों को ले जाया जा सके। अब देखिए, मैं कोई मेडिकल रीज़न बता के एक बेकार सा बहाना भी बना सकता था, पर बड़ा होने के बाद अब मुझे ईमानदारी से बातचीत करना पसंद है और यही ईमानदारी मैं अपने और रिश्तों में भी लाता हूँ। ईमानदारी का मतलब यह नहीं कि जो मुंह में आया बोल दिया, पर हाँ, जो भी आपके मन में चल रहा है सोच समझ के कुछ इस तरह सामने वाले से बात करी कि भाई वो अंधेरे में भी ना रहे पर उनकी भावनाओं को अनावश्यक रूप से ठेस भी ना पहुंचे। पर हाँ, इसके लिए ये भी ज़रूरी है कि अगर वो सच सुनना चाहते हैं तो उन्हें धैर्यपूर्वक सच को समझना और उस पर ऑनेस्टली और जेंटली रिएक्ट करना भी सीखना होगा। देखिए, जब रिश्तों में इस तरह का संवाद हो जाए ना, तो चाहे ज़िंदगी की इमारत में जितने मर्जी फेरबदल होते रहें, ये रिश्ते उस इमारत की एक ठोस नींव का काम करती है।